Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, साथ में इस फॉर्म को आप कैसे फिल कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके पब्लिकेशन है एंगेजमेंट ऑफ अप्रेंटिसशिप, जो कि फ्रेंड्स PXE Chandipur में यहाँ पर इनवाइट की गई है और इसके लिए आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। मतलब आपको यहाँ पर जो ये फॉर्म है ये ईमेल के थ्रू सेंड करना होगा। तो यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को पढ़ने से पहले या रीड करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स, ये DRDO की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि friends proof and experimental establishment के द्वारा निकाली गई है application for engagement of apprenticeship post के लिए। और यहाँ पर जो ये अप्रेंटिसशिप है ये आपकी 1 ईयर की ट्रेनिंग है। मतलब यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप होता है इसमें आपकी परमानेंट जॉब नहीं होती, सिर्फ ओनली एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग 1 साल के लिए ड्यूरेशन में होती है, जिसमें आपको मंथली स्टीपेंड एक भत्ता मिलता है फिक्स रेट पर, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले है टेक्नीशियन डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी, जहां पर फ्रेंड्स आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिप्लोमा होना चाहिए रिलेवेंट डिसिप्लिन में, जिसमें cinematography, civil engineering, computer science, electrical engineering, electronics engineering, electronics and communication, electronics and instrumentation, mechanical और सर्वे। इसमें फ्रेंड्स आपकी सीट्स रहेंगी और 8,000 रुपये पर मंथ आपको स्टीपेंड मिलेगा। ITI की जो फ्रेंड्स यहाँ रिक्रूटमेंट है इसमें फ्रेंड्स आपको 7,000 रुपये पर मंथ स्टीपेंड मिलेगा। Fitter, diesel mechanic, electrician, COPA, electronics, welder, turner और मशीनिस्ट में फ्रेंड्स आपके ITI है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब इसका जो ये फॉर्म है DRDO की ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी jobrasta.com पर, वहां पर जाकर भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और इसको सेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको साथ में जो स्कैन कॉपी है आपके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ डॉक्यूमेंट्स एंड सर्टिफिकेट की, वो भी आपको सेंड करनी होगी PDF format में दिए गए इस मेल आईडी पर। तो फ्रेंड्स मेल सेंड करने की जो डेट है, जो लास्ट डेट है वो 27 फरवरी 2021 रहेगी। तब तक आप इसमें मेल सेंड कर सकते हैं अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपका फॉर्म है ये सिर्फ ओनली मेल द्वारा ही यहाँ पर इन्वाइट किया जाएगा, मेल द्वारा ही जो है यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। इसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर की बात की गई है, जिसमें फ्रेंड्स सिलेक्शन इसमें मेरिट बेस पर होगा। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसकी जो परसेंटेज है उसके बेसिस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बताया गया है सेलेक्टेड कैंडिडेट को ही ईमेल के जरिए बताया जाएगा कि वो सेलेक्टेड हो चुके हैं।
टर्म्स एंड कंडीशन की यहाँ बात कर लेते हैं तो friends national apprenticeship portal NATS portal पर आपका रजिस्ट्रेशन होना और ITI portal पर आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। तो MHRD NATS पर और apprenticeshipindia.org पर रजिस्ट्रेशन अगर आपका नहीं है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। 2018, 19 और 20 पास आउट कैंडिडेट ही एलिजिबल होंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स जिनकी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है वही इसमें एप्लीकेबल है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपने कभी भी अप्रेंटिसशिप नहीं की हो और एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस नहीं हो तो ही आप एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, साथ में आपको दोबारा से मेल आईडी दी गई है, तो मेल आईडी पर आप यहाँ पर फॉर्म को सेंड कर सकते हैं। इसी नोटिफिकेशन में फ्रेंड्स आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कैटेगरी आप कौन सी फिल कर रहे हैं, किसके लिए आवेदन कर रहे हैं वो आपको बताना है। इसके बाद यहाँ पर आपको फोटो लगानी है। इसके अलावा यहाँ पर आपका MHRD NATS या अप्रेंटिसशिप का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको देना है। आपका नाम, father name, nationality, date of birth, आपका एज क्राइटेरिया 1/1/2021 को कितना है, आपकी कैटेगरी, आपका मोबाइल नंबर, आपका एड्रेस और इसके अलावा आपके 10+2 ITI diploma की जानकारी आप यहाँ देंगे, या 10th है तो आप 10th की जानकारी HSC की जगह पर लिख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका जो सिग्नेचर है, आपका लिस्ट ऑफ एंक्लोजर है, मतलब आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपसे स्कैन करके सेंड कर रहे हैं, आपकी डेट आपको यहाँ मेंशन करनी है और आपको दिए गए मेल आईडी पर ये सेंड कर देना है। तो छोटा सा ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसका प्रिंट आउट आपको लेना है और इसमें डिटेल्स को फिल करना है। इंपॉर्टेंट ये है कि MHRD NATS और अप्रेंटिसशिप इंडिया का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको देना जरूरी होगा और साथ में फ्रेंड्स अपने डॉक्यूमेंट्स को अटैच कीजिए, कंबाइंड PDF बनाइए और दिए गई मेल आईडी पर सेंड कर दीजिए 27 फरवरी 2021 तक। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये जानकारी मैंने आपको यहाँ बताई है ये सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी jobrasta.com पर, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं PXE DRDO में, तो फ्रेंड्स आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.